तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? तो आज के इस वीडियो में हम broken heart sad photo editing सीखने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में बहुत ही अच्छा photo editing, sad photo editing concept बताए हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए आप लोग अंत तक देखना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो इस फ़ोटो का रॉ फ़ोटो ये है और एडिट करने के बाद हम कुछ इस प्रकार का फ़ोटो हमें मिला है। तो जैसा आप लोग को सब कुछ रियलिटी हम दिखाएंगे, कैसे एडिट पूरा हुआ है फ़ोटो ए टू जेड बताएंगे। तो वीडियो को आप लोग मिस मत करना, थोड़ा सा भी स्किप मत करना। चलिए हम वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम इस रॉ फोटो को ले लेते हैं और इसको लाइटरूम एप्लीकेशन में शेयर कर लेंगे। इसमें एक प्रीसेट लगाएंगे। तो फ़ोटो को लाइटरूम में सबसे पहले ओपन कर लेंगे। फ़ोटो ये रहा, इसी फ़ोटो को आज हम एडिट करने वाले हैं। जैसा दिखाए हैं, जैसा एडिट आपको दिखाया गया सेम वैसा करके बताएंगे। वीडियो बस आप लोग पूरा वॉच करना। तो ये रहा और इसमें एक प्रीसेट लगाएंगे। ये रहा प्रीसेट। जितने भी प्रीसेट और पीएनजी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, सभी पीएनजी और प्रीसेट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले इसके हम थ्री डॉट पे जाएंगे। यहाँ पे थ्री डॉट है और कॉपी सेटिंग कर लेंगे। आपको प्रीसेट का कॉपी सेटिंग तो सिखाए ही है पिछले वीडियो में भी। और इसमें आ जाना है, इसमें, इसमें और इसमें टिक मार्क कर देना है। और यहाँ पे सही वाले पे कॉपी सेटिंग हो गया। बैक आ जाना है, फिर से हम उसी फ़ोटो पे आ जाएंगे और यहाँ पे थ्री डॉट है, थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे पेस्ट सेटिंग है, यहाँ पे पेस्ट सेटिंग कर देंगे। आप लोग घबराना मत, जैसा दिखाए हैं फ़ोटो में सेम वैसा करके देंगे। ऐसा मत सोचना कि अभी फ़ोटो का ऐसा दिख रहा है यार वैसा कैसे होगा, वीडियो में फालतू चीज़ बता रहे हो। तो नहीं, से पूरा रियलिटी हम बताएंगे, वीडियो को आप पूरा देखना। तो यहाँ पे इतना हो जाने के बाद कलर वाले में आ जाएंगे और पूरा ब्लैक टोन में फ़ोटो को लेकर जाए, मिक्स में आ जाएंगे और यहाँ पे येलो पे जाएंगे। येलो पे जाने के बाद इसके सेचूरेशन देख लो आप लोग, यहाँ पे सेचूरेशन है, इसके सेचूरेशन को पूरा डाउन कर देंगे, पूरा ब्लैक टोन में आ जाएगा फ़ोटो। सेचूरेशन को डाउन कर लेंगे और इसके ह्यू को ही थोड़ा सा माइनस कर देंगे। और यहाँ पे आने के बाद ब्लू कलर में जाएंगे और इसके सेचूरेशन को पूरा डाउन ही है। यहाँ पे ग्रीन टोन में भी जाएंगे और इसके ह्यू को माइनस कर देंगे। तो इतना हो जाने के बाद बस लाइटरूम का काम इतना ही था। इतना हो जाने के बाद यहाँ पे डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद फ़ोटो सेव कर लेंगे। यहाँ पे शेयर वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे सेव टू डिवाइस है, सेव टू डिवाइस कर लेंगे।
तो फ़ोटो हमारे गैलरी में सेव हो चुका होगा, तो हम गैलरी में आ जाएंगे और इसी फ़ोटो को हम अब फेस ऐप में ओपन कर लेंगे। फेस ऐप होगा, फेस ऐप यहाँ रहा। आप लोग टेंशन मत लेना, पूरा फ्री वर्जन, हम फ्री वर्जन जितना भी है वो इसी में हम करके दिखाएं। आप लोग फेस ऐप में इसको ओपन कर लेना, एग्री पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आपको पूरा इधर आ जाना और यहाँ पे देखना, यहाँ पे लेंस ब्लर लिखा होगा, लेंस ब्लर पे क्लिक करना और फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे बोके लिखा होगा। यहाँ पे आने के बाद इसको पूरा इधर कर देंगे, पूरा ब्लर कर देंगे। background पूरा ब्लर हो चुका है, एच डी हाई क्वालिटी में पूरा background ब्लर। यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आप लोग को फ़ोटो में जो एडिट वाला दिखाए थे उसमें हेयर भी भरा था, तो यहाँ पे आ जाएंगे। पूरा फ्री वाला बता रहे हैं, आप लोग किसी में भी यूज कर सकते हो। हेयर स्टाइल पे जाएंगे और यहाँ पे लॉन्ग टू है, पूरा फ्री है, कोई कोई भी यूज कर सकते हो इसको। यहाँ पे पूरा सेम टू सेम वैसा हेयर आ चुका है, आप लोग देख सकते हो। तो इतना हो जाने के बाद फेस ऐप का काम कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ से हम फ़ोटो को सेव कर लेंगे। यहाँ से हम फ़ोटो को सेव कर लेते हैं और फिर से हम गैलरी में वापस जाते हैं। तो फ़ोटो सेव हो चुका है। इसके बाद हम फ़ोटो को ऑटोडेस्क एप्लीकेशन में ओपन कर लेंगे। इतना हो जाने के बाद हम इस फ़ोटो को ऑटोडेस्क एप्लीकेशन में ओपन करेंगे स्केचबुक फेस स्मूथ करने के लिए। तो फेस स्मूथ हम कर लेते हैं। फेस स्मूथ का हम ब्रश आप लोग को हर एक वीडियो में बताए। यहाँ पे टूल्स पे आ जाएंगे। टूल्स पे आने के बाद यहाँ पे स्मूथ लिखा होगा और यहाँ पे सेकंड नंबर वाला ब्रश यही ले लेंगे और इसका सेटिंग आप लोग को पता ही होगा। सेटिंग सेटिंग में आ जाएंगे और साइज़ को अपने हिसाब से और इसको थ्री और इसको थ्री और साइज़ को अपने हिसाब से प्लस माइनस कर लेंगे। तो हम साइज़ को हल्का सा इंक्रीज़ कर लेते हैं और फ़ोटो को पूरा जूम कर लेंगे और फेस को जल्दी जल्दी से स्मूथ कर लेते हैं।
तो दोस्तों फ़ोटो में फेस स्मूथ कंप्लीट हो चुका है। हम अब हम इसके लिप्स को हल्का सा रेड कर देते हैं। यहाँ पे जाएंगे लेयर वाले पे, लेयर वाले पे आने के बाद यहाँ पे प्लस वाले पे जाएंगे और आपको इधर कलर में आ जाना है और रेड, और यहाँ पे एक ब्रश सेलेक्ट कर लेना है। इधर आके इस वाले ब्रश को सेलेक्ट कर लेंगे और इसके ऑपेसिटी को हल्का सा माइनस करके यहाँ पे हम इसके लिप्स पे ऐसे करके रेड कर देंगे। फिर यहाँ से हमको अगर थोड़ा सा कम करना तो यहाँ से कम कर लेंगे। इतना हो जाने के बाद फेस स्मूथ और लिप्स रेड हो चुका है। यहाँ से इसके बाद हम फ़ोटो को सेव कर लेंगे। यहाँ से हम फ़ोटो को सेव टू डिवाइस कर लेते हैं। तो दोस्तों उतना हो जाने के बाद अब इस फ़ोटो को हम रेमिनी एप्लीकेशन में लेकर के जाएंगे। रेमिनी एप्लीकेशन, तो यहाँ से इन्हेंस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से इन्हेंस पे क्लिक करेंगे और थोड़ा देर का ऐड चलेगा, आप लोग को ऐड को वॉच कर लेना है। तो दोस्तों ऐड ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे हम रॉन्ग वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हो आप लोग रिजल्ट, पूरा फेस वाइट, जितना भी ब्लैक था पूरा वाइट में कन्वर्ट हो चुका है। आप लोग को बस इस एप्लीकेशन का यूज़ करना है। यहाँ से देख सकते हो कितना अच्छा हमारा फ़ोटो बन चुका है। इस एप्लीकेशन का आप लोग ज़रूर से यूज़ करना। देख सकते हो कितना अच्छा तरीके से हमारा फ़ोटो बन चुका है। तो इतना हो जाने के बाद हम इस फ़ोटो को सेव कर लेंगे। तो हम इस फ़ोटो को सेव टू डिवाइस कर लेते हैं। यहाँ पे फिर से ऐड आ गया। आप लोग इसी तरह से ऐड को वॉच करके यहाँ पे इस वाले पे क्लिक करना और फ़ोटो गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों फ़ोटो हमारे गैलरी में सेव हो चुका है। अगर आप लोग को यहाँ पे टेक्सचर वाला स्किन चाहिए तो आप लोग ऐसे ही रख सकते हो या एक बार और इसको स्मूथ कर सकते हो। आप लोग आपका मन, आप इसको स्मूथ कर भी सकते हो या नहीं भी कर सकते हो। तो हम एक बार स्मूथ कर दिए हैं फ़ोटो में, आप लोग एक बार और कर सकते हो। यहाँ पे रिमिनी कर दिए हैं इसलिए ऐसा हो गया। आप लोग को और अच्छा करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो हम एक बार और स्मूथ कर दिए तो कुछ इस प्रकार का बन गया। तो यहाँ पे आप लोग को एक बार और स्मूथ कर देना है, कुछ इस प्रकार का फ़ोटो बन जाएगा। और ऐसा करने के लिए हम picsart में इसको शेयर करेंगे। इसी फ़ोटो को हम picsart में ले जा कर के आप लोग को सारे पीएनजी को कैसे ऐड करना है हम दिखा देते हैं। तो तो दोस्तों पूरा कंप्लीट हो चुका है फ़ोटो। बस इस फ़ोटो को हम picsart एप्लीकेशन में ले चलते हैं और सारे पीएनजी को कैसे ऐड किए हैं वो आपको बता देते हैं। तो इस फ़ोटो को हम picsart एप्लीकेशन में शेयर कर लेते हैं। फ़ोन बहुत लैग कर रहा है, क्या करे यार। तो दोस्तों यहाँ पे picsart एप्लीकेशन में फ़ोटो ओपन हो चुका है और जल्दी जल्दी से हम सारे पीएनजी को ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे ऐड फ़ोटो पे जाएंगे। यहाँ पे ऐड फ़ोटो पे जाने के बाद यहाँ पे इस दोनों पीएनजी को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे इस सारे पीएनजी को हम ऐड कर लेते हैं जो सब पीएनजी इस फ़ोटो में यूज़ किए हैं। तो यहाँ पे सारे पीएनजी एक ही साथ आ गया। चलिए कहाँ कहाँ पे किसको ऐड कैसे करना हम आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे इस वाले पीएनजी को ले लेते हैं। यहाँ पे सारे का ब्लेंड मोड चेंज कर ब्लेंड मोड पे जाएंगे। यहाँ पे स्क्रीन यहाँ पे देख लेंगे कौन सा यूज हो रहा है। यहाँ पे डार्कन पे करके इसको हम सेट कर देते हैं। तो यहाँ पे दिल के जगह पे यहाँ पे इसको ऐसे करके लगा देंगे, ऐसे करके लगा देंगे। और चार्जर ये इस वाले पीएनजी का भी हम ब्लेंड मोड चेंज कर देते हैं, स्क्रीन कर देते हैं। इस वाले पीएनजी को हम यहाँ पे ऐसे करके लगाएंगे और इस वाले वायर का यहाँ पर से हम ऐसे घुमा हुआ है तो इसको फ्लिप रोटेट कर देंगे। फ्लिप रोटेट पे जाएंगे और इस पे ऐसे करके क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जाने के बाद देख लो आप लोग, ऐसे करके कुछ हम इसको एडजस्ट कर देंगे। इतना हो जाने के बाद इसके सेम ऊपर में ऐसे करके हम इसको ऐसे लगा देंगे। पूरा परफेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे जो बैंडेज वाला है इसका भी हम ब्लेंड मोड चेंज कर देंगे। आप लोग इसको स्टिकर में भी खोज सकते हो, आ जाएगा। ये डाउनलोड की है इसलिए ऐसा हो रहा है। आप लोग इसका यूज कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। यहाँ पे स्टिकर पे जाओगे, इस वाले पे यहाँ पे बैंडेज लिखना सेम वैसा आएगा, वह यहाँ पे आप लोग लगा देना। और यहाँ पे एक ब्रोकन है, यहाँ पे एक लाइट का है पीएनजी। तो लाइट वाले पीएनजी पे जाएंगे और इसके ब्लेंड मोड को भी सब सभी के ब्लेंड मोड को बस चेंज करना है और आपको पीएनजी जैसे जैसे लगाए हैं यहाँ पे ऐसे करके सेट कर देना है। अब इस ब्रोकन वाले पीएनजी पे जाएंगे, इसके भी ब्लेंड मोड को चेंज कर देंगे, ब्लेंड मोड को स्क्रीन कर देंगे और यहाँ पे ऊपर पे रख देंगे। यहाँ पे ऊपर पे रख देंगे। देख सकते हो सेम जैसा फ़ोटो हम दिखाए थे आप लोग को, सेम वैसा photo editing हम पूरा वीडियो में करके बता दिए हैं कैसे किया जाता है। और आप लोग को यहाँ पे बस एक चीज़, यहाँ पे स्टिकर में जा कर के नेट नहीं खोलेंगे यहाँ पे, नहीं तो वीडियो रिकॉर्ड होना बंद हो जाएगा। आप लोग यहाँ पे जाना स्टिकर में और बैंडेज लिखना, वहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे लगा देना आप लोग। तो ज़रूर से बताना आप लोग कमेंट करके कि ये photo editing कॉन्सेप्ट कैसा लगा, sad photo editing.
तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना। बस इतना ही था इस वीडियो में। फ़ोटो को आप लोग यहाँ से सेव कर लेना, यहाँ पे सही करके, यहाँ से सही करके यहाँ से आप लोग सेव कर देना फ़ोटो को। एक बार हम फिर से आप लोग को बिफोर एंड आफ्टर दिखा देते हैं कैसा था पहले। तो कुछ इस प्रकार का रिजल्ट है, जैसे पहले हम दिखाए थे सेम वैसा ही photo editing करके हम बताए आप लोग को इस वीडियो में। कुछ इस प्रकार का हमारा रो फोटो था। तो चलिए जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना भाई लोग, बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो को रिकॉर्ड करने में, बनाने में।